Hi guys, I am Chanchal और सारे Net Aspirants के लिए एक बहुत important news है तो NTA ने अपनी official notification जो है वो release कर दिये है UGC Net के लिए So हम इस video के अंडर देखेंगे कि हमारी registration dates क्या है Net के लिए उसके admit card डाउनलोड करने की dates क्या है आपका exam किस दिन होगा और उसके अलावा आपका result कब आएगा तो हम analyze कर लेते हैं कि हमारी dates पिछली बार से कितनी अलग है और इसके आपको क्या benefits या क्या नुकसाल हो सकते हैं और जैसे कि आप screen पर देख पा रहे हैं कि हमारी registration dates वो है 9th September से 9th October तक तो आप इस एक महीने के अंदर register कर सकते हैं उसके बाद आपका जो admit card है वो आप download कर पाएंगे 9th November से उसके बाद जो आपकी examination की dates है वो 2 December से 6 December के बीच में लाए करेंगी अब यहाँ पर एक important point है पहले का trend जब आपने देखा होगा उसमें हमारी जो dates है वो usually December 20th के बाद ही आती है बट हमारा जो है exam इस बार 15 दिन से pre-pon हो गया है तो आपको अपने preparation उसी के according strategize करनी पड़ेगी उसके बाद जो हमारा result है वो 31st December को release होगा तो अब इस exam को एक बार में clear करने के लिए हम आपको help करेंगी कि आप अपनी strategy कैसे बना सकते हैं जो हमारा preparation का time 15 दिन से कम हुआ है उसको हम strategize करने के लिए आपको help करेंगे तो हमने UGC net के लिए एक नया channel launch किया है क्योंकि हमारे पास बहुत सारी request आ रही थी कि हम एक नया channel बनाए ताकि students को और clarity मिल पाए तो आपकी clarity और understanding के लिए ताकि आपकी preparation अच्छे से हो हमने नया channel launch किया है तो उस channel पर जाने के लिए आप eye icon पर click कर सकते हैं और उसका link आपको description में भी available है We specialize in commerce, management and HR for UGC net तो हमारे courses को purchase करने के लिए आप हमारी website पर जा सकते हैं वेबसाइट आप हमारी screen पर देख पा रहे हैं और किसी भी query के लिए आप हमारे given number पर contact कर सकते हैं I hope ये video आपके लिए काफी useful होगी और आप अपने preparation time से start कर पाएंगे Thank you so much for watching